जग्डी बेदी है फॉर्म शेट्स इंटरनेशनल एक लस्टर रहो आटन क्राफ्ट आज हम बड़े और चौड़े रीबन से बॉब नाना सीखेंगे करते हैं स्टांट यह मैंने रीबन लिया आप देख सकते हैं थोड़ा सा किनारा छोड़कर मैं इसे अपनी दो फिंगर के सब्सक्राइब पर करना से करना सब्सक्राइब आ यह दो भी मैंने सब्सक्राइब यह उस्nor इयार यह और यह इसा पर गूंक क्यम्त दो कुछ अगर आपको इतना बढ़ा हिसा नहीं चाहिए नीचे तो आप इसे कार सकते हैं, यह मैंने जल्दियली में बनाई है तो थोड़ी आप इसको सीधा कर लिजेगा, रीबन को रीबन थोड़ा सा टेड़ा है, टेड़ा हो लाए गूम राई, इस तना से, यह देखीए इस तना स यह बनाई है अब मैं आपको इतने बड़े रीबन से इतने चोड़े रीबन से बनाना सिखाती हूं यह मैंने थोड़ा सा छोड़ कर यहां अपनी दो फिंगर के ओपर उसी तरह से लपेटा है जैसे वह लपेटा था दूसरी बार मैं इसको साइट से अंदर लेगाँगी यह आशा के आप रहे हैं से साइड से अंदर मैं आप देख सकते हैं यहां से चेका साइड से अंदर लिए इसको सीधा करना है इस तरह से बड़ा असान गाना यह दह से इसको सीधा करना पड़ेगा यहां पर रीबन को आप सीधा रखेंगे तो बहुत सुंदर इसी लुक भी आएगी और आपको बार-बार सीधा भी नहीं करना पड़ेगा बस यही इसको ध्यान लखना है कि आपने नौट लगाते से में इस रीबन को सीधा रखना है तो देखें यह सीधा रखके आप इसे खीच दें इस तरह से नौट कसी कर दें और फिर इसे बाहर निकाल दें तो आप देख सकते हैं कितनी सुंदर बनाया है हमारा कितना सुंदर बह बनाया है इसमें कुछ ज़्ादा नहीं है आपने बस इसको ध्यान से रखते हुए सीधे करके इसको करना है और यहां पर आप कोई भी चीज लगा सकते हैं यहां पर आपने ग्लू लगाई और शीशा भी लगा सकते हैं यह भी लगा सकते हैं नग भी लगा सकते हैं मूति भी लगा सकते हैं कुछ भी लगा सकते हैं तो आप देखिए इस तरह से यह मैंने वाइट मूति लगाया हुए देखिए तो आप इसी तरह से दो फिंगर के ऊपर आपने एक बार लेना है दूसरी बार करते हुए इसके अंदर से निकालना है और यहां से आकर नौट लगा देनी है नौट लगा कर थोड़ा सा हल्क सा करते हुए बस आपका वह बन गया गुड़ लग टाई करेगा गुड कि उजी लगड लग भीट रचजन करेगा है और यहां से झालना हाँ टे के आकर नौट